ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रो सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अचारे धर मिंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशिफल यह राशिफले 17 जनवरी 2021 रहिवार का दिन है पोश महा के शुकल पक्ष की चतुर्थी ती थी है और इस दिन शतिभिशा नामक नक्षत्र होगा तथा कुम्ब राशिमी चंद्रमा बिद्धिमान रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो पश्चिम दिशा में रहेंगे इसलिए पश्चिम दिशा की यात्रा करना नुकसान दाइसा भी थोगा यदि किसी कारण वस पश्चिम दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यदा वश्चिक हो तो पान खाकर के यात्रा प्रारंब कर सकते हैं राहुकाल जो किशाम को साड़े चार बजे से लेके छे बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी परकार का शुव माँगलिक या नया काम आपको नहीं करना चाहिए देनिक ग्रह गोचर के दि हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरीदेव जो की मकर राशी में रहेंगे वहीं चंद्रमा कुम्भ राशी में होंगे मंगल ग्रह मेस राशी में, बुद्ध मकर राशी में, देव गुरु ब्रहस पती जोकी मकर राशी में, शुक्र ग्रह धनू राशी में, शनिदेव मकर राशी में, राहू व्रशब तथा केतु व्रश्चिक राशी में विराजित रहेंगे इस देनिक ग्रह गोचर के नुसार मेश, व्रशब, मेटोन, कन्या, व्रश्चिक और धनू ये छेरा शियां सबसे अधिक भागिशाली रहेगी दिन इनके लिए लाप प्रसिद्ध होगा धनलाप के सांसा मान सम्मान पद प्रतिष्ठा का उत्तम दिन इनके लिए रहेगा कर अब हम आपको मेश चे लेकर के मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी पहल बताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंते तक जरूर देखेगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश राशी क कोई पुराना विवाद यदि चल रहा है तो आपसी सूजबूच से हल हो जाएगा जिससे रिष्टे दोबारा मधूर हो जाएंगे अपनी पिछली गलतियों से सीख लेकर के वरतमान को सुधार ने हेतु मनन करे और अपनी योजनाओं को क्रियानवित करे जल्दबाजी मे कोई भी निर्णे न ले तथा पुरानी गलतियों को बिल्कुल भी न दोराएं किसी प्रकार का जूटा आरोप प्रत्यारोप आपके उपर लग सकता है अंजान व्यक्तियों के सलापर ध्यानने दे कर अपनी बनाई हुई नीतियों पर ही आपको काम करना चाहिए और उपा बात करते हैं व्रशब रासी की किसी विश्ष्ट कारी को पूरा करने में आपकी महनत आज कामियाब होगी जैसे घर और समाज में आपका योगदान रहेगा आपके काम की तारीव और आपको मान सम्मान भी मीरेगा आपके आत्मिश्वास और स्वाभी मान में इजाफा अपना कुछ नुकसान आप कर सकते हैं इसलिए इस प्रकार के कारियों से आपको बचना चाहिए उपाई के रूप में शंकर भगवान के मंदिर में सफेद फूल चडाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपक करेंगे किसी खास उपलब्धी को हासिल करने में आप सक्षम रहेंगे कोई समय समाजिक गतिविधियों में आपका व्यतित होगा कोई ऐसा समाचार आपको मिलेगा जिससे मन में नकारात्मक विचार कुछ समय के लिए उत्पन होगे लेकिन बाद में सब कुछ ठीक ठाक हो अब हम बात करते हैं करकराशी की आपकी विनम्रत तथा सहयोगी स्वभाव दूसरों के लिए मिसाल बनेगा तथा घर और आसपास के वातावरन में आपकी तारीफ और मान सम्मान जैसे इस्तिती रहेगी पडूसियों के साथ चल रहा कोई पुराना मद्भेद दूर करने क लिए उत्तम समय है कभी कभी ऐसा लगेगा कि आपके स्वभाव की वज़े से लोग आपको जो है उपयोग कर रहे हैं इसलिए किसी की मदट करने से पहले उसकी मनशा को समझना अति अवश्यक होगा वरन्या लोगों की बातों में आकर आप अपना नुकसान भी कर सकते हैं उपाई के रूप में यदि आप दही में शकर मिला करके संकर भगवान के मंदिर में दान करेंगे तो आपका डेन शुफलदाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की भविश्य संबंधी फेसलों को लेने के लिए आज बहुती उत्तम दिन है किसी अंजान व्यक्ती से अचानक मुलाकात आपके भाग्योदय संबंधी द्वार खोल सकती है योवर्ग अपनी किसी दुविधा के दूर होने से राहत महसूस करेंगे परंतु उत्तेजना और क्रोध के सभाव से आपको बचना चाहिए उपाई के रूप में मसूर की दाल और गुड गाई को खिलाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागीशाली अंक पांच होगा भागीशाली रंग आपका क्रीम होगा अब हम बा पूर उपियोग आपको करना चाहिए संतान पक्ष की चिंता रहेगी विध्यार्तियों को अपनी किसी विशेस कारी में सफलता प्राप्त होगी उपाई के रूप में यदिया भगवान गणेश जी के मंदिर में सफेद रंग का कोई भी फूल चड़ा देंगे तो आपका दिन शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की आज परिवार संबंदित कुछ महत्त पूर्ण निरनाय आपको करने पड़ेंगे जो की बहुत ही सकारात्मक परिणाम आप को देंगे किसी खास व्यक्ति से मुलाकात लाबदायक सिद्ध होगी आपके रुके वे काम पूरे हो जाएंगे दिन भर कुछ व्यार्थ के कारियों में आप व्यस्त रहेंगे जिसकी वजह से थकान वचिर्चड़हट आप महसूस करेंगे किसी को भी पैसा उधार देते स खाना आपके लिए शुप्फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासी की आप अपनी कारी संबंदी योजनाओं को आज बहतरीन तरीके से बना पाएंगे किसी प्रभ किसी सदस्य के स्वास्तु को लेकर चिंता रहेगी और कुछ महत्वपूर्ण काम इस्तिगित आपको करने पड़ सकते हैं नए जन संपर्क आपके लिए फाइदेमन साबित होगे उपाई के रूप में भोजन के बाद यदि आप कोई भी मीठी वस्तु खाएंगे तो आप आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं धनुराशी की आज भाउकता की बजाए चतुराई और विवेक्स से काम लेना परिस्थित्यों को आपके पक्ष में करेगा बच्चों की किलकारी संबंदि शुब सूचना मिलने से परिवार में उत्सव भरा माहूल रहेगा किसी अटके हुए काम को पूरा करने के लिए उचित दिन है अपनी योजनाओं को क्रियानवित करने से पहले उसके सभी पहलूओं पर भली भाती विचार करें बहतर होगा कि किसी अन्य भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की आपके साथ कुछ ऐसी इस्तिती घटी थोरने के वाली है जिससे आपको लगेगा कि इसी देवी शक्ती या इश्वर का भरपूर आशिरवाद आपके साथ है अपनी प् मंद में दस्तावेज भली भांती आपको चेक करना चाहिए पैसो के लेंदेन में भी साउधानी बरतने की आउशक्ता होगी और उपाई के रूप में भगवान विश्णु जी के मंदिर में चने की डाल का दान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागि शेस मुद्दे पर विचार विमर्श होगा युवाओं को अपनी किसी दुविधा के दूर होने से राहत मिलेगी और भविश्य संबन्री फैसलों को लेने के लिए उनके अंदर हिम्मत आएगी कभी-कभी आपका शंकालू सुभाव आपके बंते कारियों में रुकावट उत्पन न कर सकता है इसलिए ऐसे स्वभाव से आपको बचना चाहिए तनाव पूर्ण स्थिती भी बनेगी लेकिन आपको धैर और शांती से सभी कारी आपको करना चाहिए उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि आप गुड़ खाएंगे तो आपका देन आपके पक्ष में है काफी लंबे समय से चली आ रही किसी परेशानी से आपको निजात मिलेगी अप अपने आपको तनाव मुक्त महसूस करेंगे और अपने व्यक्तिकत कारियों पर आपको ध्यान देना चाहिए आर्थिक मामलों के लिए ठोस नरणे लाब दायक सिद्ध ह उपाए के रूप में यदि आप अपने मस्तक पर लाल कुंकुं का तिलक लगाएंगे तो आपका डिन शुफल्दाई सावित होगा आपका भागशाली अंक साथ होगा भागशाली रंग आपका गुलाबी होगा तो मित्रो या बारा राश्ची का देनिक राश्ची फल और उनको करने वाले उपाय तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमिन करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्कार लीजिए आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जाई सीक्रश्न सादर धन्यवाद